नमस्कार, मैं हूँ अमित उप्रेती और आप देख रहे हैं AIPPA. AIPPA यानी all India progressive political association, जहाँ हम बात करते हैं प्रगतिशील राजनीति की। और आज हमारे साथ शख्सियत बैठी है अल्मोड़ा के जयश्री कॉलेज के चेयरमैन और यूकेटी के उम्मीदवार भानु प्रकाश जोशी जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है AIPPA के इस मंच में।
धन्यवाद उप्रेती जी। मैं सर्वप्रथम AIPPA की इस पहल को की बहुत सराहना करता हूँ कि आपके द्वारा जो ये पहल की जा रही है ये वाकई काबिल तारीफ है। आप दिन दुनी रात चौगुनी उन्नति करें उप्रेती जी, यही हमारी आपके प्रति ईश्वर से प्रार्थना है।
सर, सबसे पहले मेरा क्वेश्चन ये है, आप एक शिक्षक हैं, एक कॉलेज के चेयरमैन भी हैं, और आपका राजनीतिक में आने का क्या कारण है?
उप्रेती जी देखिए, आज वर्तमान समय में जिन परिस्थितियों में हमारा देश और प्रदेश जा चुका है, जहां एक ओर हम हम शिक्षा की बात करते हैं, शिक्षकों की बात करते हैं, वहीं दूसरी ओर ऐसे लोगों को प्रतिनिधि चुन के विधानसभा या लोकसभा भेज देते हैं जिनका अस्तित्व जो अस्तित्व विहीन होते हैं, जो शिक्षा के क्षेत्र में नील रहते हैं। तो मैंने कहीं ना कहीं पर ये एक पहल की कि अब शिक्षकों को आगे आना होगा, अंगूठा छाप लोगों को कहीं ना कहीं पर जो अंगूठा छाप लोग आज तक हमारे प्रतिनिधि प्रतिनिधि के रूप में हमें देश और राज्य में हमारी बातों को रखते हैं और जमीन पर हकीकत के रूप में वो कुछ नहीं कर पाते हैं। तो मेरा मानना है कि अगर शिक्षक समाज अगर इस राजनीति क्षेत्र से जुड़ेगा तो डेफिनेटली राजनीति का भी विकास होगा, क्योंकि विकास तो <laughs> कहीं ना कहीं पर धरातल पर तो लोगों का विकास तो हो नहीं रहा है, तो राजनीति का विकास होना बहुत जरूरी है। जब तक राजनीति का विकास नहीं होगा, अच्छे पढ़े लिखे लोग राजनीति के अंतर्गत में नहीं आएंगे, जनता का प्रतिनिधित्व नहीं करेंगे, तब तक के लिए मुझे लगता नहीं है हम कठपुतली की तरह जिस प्रकार से इस्तेमाल हो रहे हैं, आम जनमानस कठपुतली की तरह जिस, जिस प्रकार इस्तेमाल हो रहा है, तो उसे एक शिक्षक निजात दिला सकता है।
तो आज जो गांव की अगर शिक्षा के क्षेत्र की बात करें तो किस तरह की शिक्षा वहां पर है, कितना संतुष्ट है, और आपके द्वारा गांव में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए क्या कार्य किया जा रहा है?
उप्रेती जी, आप शिक्षा की आप बात कर रहे हैं, आज हमारे अल्मोड़ा विधानसभा की मैं अगर बात करूं तो शिक्षा के क्षेत्र में आप हमारे अल्मोड़ा क्षेत्र को, वैसे बुद्धिजीवियों का शहर हमारा अल्मोड़ा माना जाता है, बुद्धिजीवी, काफी बुद्धिजीवी लोग हमारे अल्मोड़ा में रहते हैं, परंतु सरकार की ओर से अगर हम सरकारी स्कूलों की बात करें तो सबसे बड़ी विफलताएं हमारी क्या है, शिक्षक विहीन हमारे स्कूल हो चुके हैं। अस्पतालों की अगर हम बात करें, डॉक्टर विहीन हमारे अस्पताल हो चुके हैं, और रोजगार की तो बात ही करना यहाँ पर गुनाह है। तो मेरा मानना यह है, हम अगर ग्रामीण क्षेत्र में आज मैं देख रहा हूं, हमारी हमारे जो नवयुवक हैं वो बेरोजगारी की मार इस कदर झेल चुके हैं, वो बैंकों की लाइन में खड़े हैं, वो बेरोजगारी का दंश झेल रहे हैं, वो स्वरोजगार से जुड़ने के लिए बैंक की लाइन में खड़े हैं। परंतु दुर्भाग्य हमारा ऐसा है उप्रेती जी, जिसकी सरकार नहीं हुई उसके वो प्राइवेट बैंक क्या होंगे? वो भी गरीब आदमी को दुत्कारते हैं, वो भी गरीब आदमी को लोन नहीं देते हैं। ये परिस्थितियाँ। और वहीं हमारे गाँव के अंतर्गत मैं अपनी बेटियों की बात करूँ तो मैं गाँव का भ्रमण जब करता हूँ, गाँव के अंतर्गत में मैं देखता हूँ कि हमारी बेटियाँ बाल विवाह का शिकार हो रही हैं, दहेज प्रथा का शिकार हो रही हैं। हमारे गाँव की बेटियाँ जो कम उम्र में जिनकी शादी हो रही है उसका कारण क्या है? उनको टेक, टेक्निकल एजुकेशन, तकनीकी शिक्षा उनको ना मिल पाना। क्योंकि अगर वो टेक्निकल एजुकेशन ले चुके होते तो डेफिनेटली वो अपने पांव पर खड़े हो चुके होते, वो अब रोजगार कर रहे होते। तो अगर जब वो रोजगार कर रहे होते तो उनको दहेज प्रथा की प्रताड़ना कभी भी किसी की हिम्मत नहीं होती कि उनको दहेज प्रथा की प्रताड़ना दे सके। और वहीं कम कम उम्र में विवाह का कारण कि भाई उनकी यहाँ पर एजुकेशन लेस सिस्टम होने के कारण कम उम्र में माँ बापों के पास गरीबी है, गरीबी का दंश वो ऑलरेडी झेल रहे हैं और बेटियों की वो जल्दी से जल्दी शादी कर देते हैं कि ताकि भाई हमारे पास एजुकेशन देने के लिए सरकार की ओर से कोई सुविधा नहीं है और उनके पास पैसे नहीं है, तो जल्दी कम उम्र में हमारी बेटियों की शादी हो जाती है, जिससे वो बाल विवाह का शिकार होती है और बेरोजगारी के कारण कम कम अपने गरीबी के कारण वो दहेज प्रथा का भी दंश झेल रही है। तो हमारा अपना एक मानना है कि उन बेटियों को टेक्निकल एजुकेशन दी जाए, उन बेटियों को हमारे कहीं ना कहीं पर रोजगार से जोड़ा जाए, तो जिससे दहेज प्रथा पर भी अंकुश लगेगा और बाल विवाह पर भी अंकुश लगेगा।
जब शिक्षा के बाद अगर राजनीति की बात करें तो आपने सिर्फ यूकेडी ही को क्यों चुना और कई राष्ट्रीय पार्टियाँ यहाँ पर हैं, चाहे अगर बीजेपी की बात करें, कांग्रेस की बात करें या अन्य किसी पार्टी की बात करें, और अल्मोड़ा में भी क्षेत्रीय कई पार्टियाँ हैं, तो आपने यूकेडी को ही क्यों चुना?
उप्रेती जी, मेरा एक शिक्षक होने के नाते, शिक्षक हमेशा दूरदर्शिता दूरदर्शी होता है। मैंने एनालाइज किया इस उत्तराखंड के अंतर्गत में राष्ट्रीय पार्टियों ने इस उत्तराखंड को लूटने और खसोटने का काम किया है सिर्फ, और जबकि उत्तराखंड क्रांति दल ने इस उत्तराखंड को राज्य, इस उत्तराखंड राज्य के निर्माण का कार्य किया है। उत्तराखंड क्रांति दल ने संघर्ष किया है, अपने बयालीस लोगों की आहुति देकर इस उत्तराखंड को अलग राज्य का दर्जा दिलवा रखा है। मुलायम सिंह के हलक से उत्तराखंड छीन कर उन्होंने इस उत्तराखंड का निर्माण कर रखा है। और जबकि ये उत्तरा ये राष्ट्रीय पार्टियों ने और उत्तराखंड क्रांति दल को ध्रुमित करके इस उत्तराखंड पर अपनी सत्ता की मलाई हमेशा खाने का प्रयास किया है और यहाँ के भोले भाले गरीब पहाड़ी लोगों को हमेशा छलने का काम किया है। उनका काम, उनका मकसद क्या है? उत्तराखंड को लूट खसोट कर दूसरे प्रदेश में सरकार बनाना। आज तुम किसी भी कोई भी राष्ट्रीय दल, आप बीजेपी ले लीजिए, कांग्रेस ले लीजिए, इनका मकसद सिर्फ एक मकसद है कि इन्होंने उत्तराखंड फतह कर ली तो इनको परवाह हो जाती है मध्य प्रदेश की। तो इन्होंने क्या करना है, उत्तराखंड का करोड़ों रुपया जो आदमी टूथपेस्ट करता है वहां से टैक्स देना शुरू करता है, रात को सोते वक्त गुनगुना पानी पीता है वहां तक का टैक्स देता है। छोटी छोटी चीजों में, दाल चीनी नमक हर चीज में टैक्स किस लिए देता है उप्रेती जी, कि भाई हमारे क्षेत्र का विकास हो सके, शिक्षा की व्यवस्था सुदृढ़ हो सके, रोजगार के अवसर बढ़ सके, हमारे बच्चों को यहाँ पर घर रहने के लिए घर मिले। परंतु इन राष्ट्रीय पार्टियों ने क्या किया है आज तक का, हमारे पहाड़ के उन लोगों को छलने का कार्य किया है। तो उत्तराखंड क्रांति दल ने इस राज्य के निर्माण में अहम भूमिका निभा रखी है, इसलिए एक शिक्षक होने के नाते मैंने उत्तराखंड क्रांति दल का दामन थामा।
अब यूकेटी के आप उम्मीदवार भी हैं, तो अब आप किन किन मुद्दों को लेकर जनता के समक्ष जा रहे हैं कि वो यूकेटी को चुने और आपको यहाँ पर विधायक बनाए, आप किन किन मुद्दों को लेकर जा?
सबसे बड़ा उप्रेती जी मेरा मुद्दा है तनख्वाह और पेंशन। भाई एक प्रतिनिधि का चुनाव हम करते हैं, मैं जनता से भी पूछना चाहता हूं, प्रतिनिधि का चुनाव हम करते हैं और प्रतिनिधि हमारे वोटों से जीत के जाता है। हम उसका चुनाव क्यों करते हैं? क्योंकि वो हमारे क्षेत्र की समस्याओं का निदान कर सके, हमारा प्रतिनिधित्व कर सके विधानसभा में। परंतु वो विधायक कम कर्मचारी घोषित ज्यादा हो गया है, क्योंकि तनख्वाह पेंशन लाखों रुपया तनख्वाह के रूप में, लाखों रुपया पेंशन के रूप में आज उस एमएलए को मिल रहा है। क्या ये हमारे लिए न्याय संगत है? मेरी लड़ाई उस पर है। मैं भानु प्रकाश जोशी शिक्षक होने के नाते मैंने एक पहल कर रखी है उप्रेती जी, नई स्टार्ट कर रखी है। जिलाधिकारी अल्मोड़ा को इक्कीस सौ रुपए के स्टाम्प पेपर में लिख के दे के आया हूं कि यदि विधानसभा अल्मोड़ा की जनता मुझे अपना मनोनीत करके विधायक भेजने का सौभाग्य प्राप्त करती, विधानसभा भेजने का सौभाग्य प्राप्त करती है, तो डेफिनेटली जो लाखों रुपया तनख्वाह और पेंशन के रूप में मुझे मिलेगा वो पैसा मुझे न दे न दिया जाए। वो पैसा मेरे विधानसभा की गरीब जनता जो आए दिन जो टूटे मकानों में रह रही है, जो आज यही हमारे मतों से जीता हुआ व्यक्ति महलों में रह रहा है और वही ग्राम सभा के लोग जो उनको वोट करके जिताते हैं वो लोग आज टूटे घरों में रहने के लिए मजबूर हैं। परंतु मेरा मानना है कि जो लाखों रुपए तनख्वाह पेंशन के रूप में मुझे मिलेगा वो पैसा मुझे न दिया जाए, वो पैसा उनके टूटे मकानों की मरम्मत में खर्च हो, वो पैसा मेरे नवयुवक बेरोजगार जो बैंकों की लाइन में खड़ा है उसको स्वरोजगार से जोड़ने के लिए वो पैसा खर्च हो, वो पैसा मेरे गरीब बेटियां जो बाल विवाह और दहेज प्रथा का शिकार हो रही हैं उनको टेक्निकल एजुकेशन से जोड़ने के लिए, उनको स्वरोजगार से जोड़ने के, उनको रोजगार मुहैया करवाने के लिए वो पैसा खर्च हो। मेरा अपनी विधानसभा के अंतर्गत मैं अल्मोड़ा विधानसभा की जनता मुझे चयनित करती है, तो मेरे ग्राम सभा में जो बरसों से पानी की समस्या से हमारे ग्राम सभाएं जूझ रही हैं उनको पंपिंग योजना से जोड़ना हमारा मकसद रहेगा। हमारे यहाँ पर जो सुनसान सड़कें हैं जहां आए दिन जंगली जानवरों का खतरा खतरा रहता है, उनमें स्ट्रीट लाइट लगाना, उनसे वहां पर सीसीटीवी कैमरा लगाना हमारी प्राथमिक जिम्मेदारियां रहेंगी। वहीं अल्मोड़ा के शहर में देखिए आज आप पैदल चलने के लिए जगह नहीं है।
गाड़ियों के लिए 20 साल 21 साल हमारे उत्तराखंड को बने हो चुके हैं। 21 सालों में हमारे उत्तराखंड के किसी भी शहर के अंतर्गत में आज तक इलेक्ट्रॉनिक कार पार्किंग नहीं बनी है। मेरा मकसद है कि अल्मोड़ा के शहर के अंतर्गत, अल्मोड़ा के सटे धारानोला, कोसी, शेराघाट, हमारे जो भी टैक्सी स्टैंड हमारे बीच के पड़ते हैं, इनमें इलेक्ट्रॉनिक कार पार्किंग से उनको जोड़ना और पैदल चलने के लिए फुटपाथ बनाना, ओवरब्रिज का निर्माण करना हमारी प्राथमिक जिम्मेदारियों में है। यही मेडिकल कॉलेज बरसों से लंबित पड़ा है, इसे संचालित करना हमारी अपनी प्राथमिक जिम्मेदारियों में है। बरसों से लाखों रुपया, करोड़ों रुपए की मशीनें इन्होंने अस्पतालों में लगा रखी हैं। प्राथमिक चिकित्सा चिकित्सालय से आप ले लीजिए, सीएचसी सेंटरों में चले जाइए, यहीं जिला अस्पताल में चले जाइए, बेस हॉस्पिटल में चले जाइए, परंतु वहां करोड़ों की मशीनें लगा रखी हैं। क्यों लगा रखी है? क्योंकि इनको कमीशन मिला है। मशीनें लगाने में तो कमीशन मिल जाता है, परंतु उनमें टेक्नीशियन नहीं है। उत्तराखंड क्रांति दल की प्राथमिक जिम्मेदारियों में एक है कि यदि उत्तराखंड क्रांति दल को जनता मनोनीत करती है तो वहां पर टेक्नीशियनों की नियुक्ति हो, क्योंकि आज और प्राथमिक चिकित्सालयों में आईसीयू सेंटर और ऑक्सीजन की फैसिलिटीज प्रोवाइड करवाना कितनी बड़ी विडंबना है उप्रेती जी। देखिए आप, जिला अस्पताल और बेस अस्पताल में एक आईसीयू सेंटर नहीं है। शर्म आती इन सरकारों से हमें, जहां पर इतने वर्ष, 21 वर्षों के इतिहास में आज तक हमारे यहाँ पर एक ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन की व्यवस्था यहाँ पर अस्पतालों में नहीं है, आईसीयू सेंटर नहीं है। हमारी प्राथमिक जिम्मेदारियां हैं कि हम प्राथमिक चिकित्सालय में आईसीयू सेंटर खुलवाएं, वहां पर ऑक्सीजन की व्यवस्था करवाएं।
अच्छा, अगर बात करें अल्मोड़ा की तो आपको क्या लगता है कि सबसे बड़ी परेशानी क्या है जो लंबे समय से अल्मोड़ा की चली आ रही है और, और उस परेशानी को आप कैसे दूर करें?
सबसे बड़ी अल्मोड़ा की परेशानी, रेफर सेंटर बन गए हैं अल्मोड़ा के डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल और बेस अस्पताल। मेरी एक सबसे प्राथमिक जिम्मेदारियां हैं कि जो मेरे पहाड़ का व्यक्ति आज अल्मोड़ा से रेफर करके कोई भवाली पर दम तोड़ रहा है, कोई खैरना पर दम तोड़ रहा है, कोई आपका भीमताल पर दम तोड़ रहा है, उन पहाड़ के लोगों को उनका जीवन, उनका जीवन दान देना, उनके जीवन को बचाना, यहाँ पर डॉक्टरों की व्यवस्था करवाना, यहाँ पर टेक्नीशियनों की व्यवस्था करवाना, यहाँ पर ऑक्सीजन आईसीयू सेंटर खुलवाना और यहाँ पर ये मेडिकल कॉलेज को संचालित करना, ये मेरी प्राथमिक जिम्मेदारियां में है, जिम्मेदारियों में से एक है। और दूसरी मेरी प्राथमिक यहाँ रोजगार की, रोजगार के अवसर हमारे अल्मोड़ा के अंतर्गत में नहीं है। मेरी प्राथमिक जिम्मेदारियों में है कि मैं यहाँ पर कुछ ऐसे प्रोजेक्ट यहाँ पर संचालित करूं जिससे मेरे पहाड़ के नवयुवक को रोजगार के लिए शहरों का रुख न करना पड़े, वो पहाड़ों में ही उसको रोजगार मिल जाए। ये मेरी प्राथमिक जिम्मेदारी में से एक।